इजराइल और हमास के बीच जारी जंग का आज 19वां दिन है। इजरायली सेना ने मंगलवार रात को सीरिया के मिलिट्री बेस पर हमला किया। आईडीएफ ने बताया कि सीरिया की तरफ से गोलन हाइट्स ने इजरायली समुदाय पर रॉकेट दागे गए थे, जिसके बाद उन्होंने ये कार्रवाई की। दूसरी तरफ यूएन ने इजराइल हमास जंग में सीज फायर की मांग उठाई है। यूएन चीफ ने कहा, फिलिस्तीनी इस जंग में जो सह रहे हैं, उसके बावजूद भी हमास के हमलों को सही नहीं ठहराया जा सकता। इसी तरह हमास के हमलों की सज़ा सभी फिलिस्तीनियों को मिलना भी सही नहीं है।